दोस्तों, लोकसभा के चौथे चरण का चुनाव अब खत्म हुआ, जहां पूरे भारत देश में छियानवे सीटों पर मतदान किया गया, जबकि महाराष्ट्र के कुल 11 सीटों पर कल वोटिंग हुई। इसी के साथ ही महाराष्ट्र के अब तक 35 सीटों पर मतदान हो चुका है। अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र के चौथे चरण के मतदान क्षेत्र की, तो यहाँ पर दोस्तों महाराष्ट्र के चौथे चरण में नंदुरबार, जलगांव, रावेर, जालना, औरंगाबाद, बीड, मावल, पुणे, शिरूर, अहमदनगर और शिरडी इन क्षेत्रों में कल मतदान हुआ। और इन 11 चुनावी क्षेत्रों में एनडीए गठबंधन ने साल 2019 के चुनाव में कुल 9 सीट हासिल कर ली थी, जबकि शिरूर मतदान क्षेत्र पर राष्ट्रवादी शरद पवार गट के Amol Kolhe ने चुनाव जीता था, जबकि औरंगाबाद सीट से एमआईएम पार्टी के Imtiaz Jalil ने सीट जीता था। लेकिन 11 क्षेत्रों में इंडिया गठबंधन ने एनडीए को इस बार बड़ी टक्कर दी है। अब बात करते हैं इन 11 क्षेत्रों में कौन सी पार्टी किस पार्टी पर हावी साबित होती हुई दिखाई दी है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल, इस बार केंद्र में कौन सी पार्टी सत्ता बनाने जा रही है, एनडीए गठबंधन या इंडिया गठबंधन? नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दें। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों महाराष्ट्र के 11 सीटों में से पहला सीट आता है नंदुरबार। दोस्तों नंदुरबार 2014 से पहले कांग्रेस का गढ़ हुआ करता था, लेकिन 2014 के बाद यहाँ पर बीजेपी का प्रभाव काफ़ी अधिक दिखाई दे रहा है, जहाँ पर इस बार बीजेपी ने हिना गावित को मैदान पर उतारा है, जबकि कांग्रेस पार्टी ने गोवाल पाडवी को मैदान पर उतारा है। लेकिन इस क्षेत्र में बीजेपी का पलड़ा काफ़ी भारी साबित होता हुआ दिखाई दिया है। ऐसे में इस बार भी नंदुरबार की सीट बीजेपी के हाथों जाती दिखाई दे रही है। नंबर दो जालना, जहां दोस्तों इस बार जालना में काफ़ी बड़ी टक्कर दिखाई दी है, जहां पर इस बार भी बीजेपी ने Raosaheb danve को मैदान पर उतारा है, जबकि कांग्रेस पार्टी ने कल्याण काले को टिकट दिया है। लेकिन इस मतदान क्षेत्र में मराठा रिजर्वेशन का काफ़ी प्रभाव दिखाई दिया और इसका सीधा झटका बीजेपी के Raosaheb danve को दिखाई दे रहा है। ऐसे में ये सीट कांग्रेस के हाथों लगती दिखाई दे रही है। नंबर तीन पर है अहमदनगर। दोस्तों अहमदनगर का इस बार का चुनाव काफ़ी कांटे की टक्कर भरा दिखाई दिया, जहां पर इस क्षेत्र में बीजेपी ने Sujay vikhe Patil को मैदान पर उतारा था, जबकि शरद पवार गट के राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से Nilesh lanke को मैदान में उतारा गया था और इस बार Nilesh lanke Sujay vikhe Patil पर काफ़ी भारी साबित होती दिखाई दिए। अब ऐसे में यह अहमदनगर की सीट शरद पवार के एनसीपी गट को मिलती दिखाई दी है। नंबर चार पर है रावेर। दोस्तों रावेर में बीजेपी ने एक बार फिर से रक्षा खड़से को मैदान में उतारा है, जबकि एनसीपी पार्टी की ओर से श्रीराम पाटिल मैदान पर उतरे हैं। लेकिन रावेर में रक्षा खड़से का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव दिखाई दिया है। ऐसे में ये सीट रावेर की बीजेपी को जाती हुई दिखाई दे रही है। नंबर पाँच शिरडी। दोस्तों शिरडी में शिवसेना शिंदे गट के सदाशिव लोखंडे मैदान पर उतरे हैं, जबकि उद्धव ठाकरे के ओर से भाऊसाहेब वाकचौरे मैदान में हैं। लेकिन यह सीट ठाकरे गट की ओर दिखाई दे रही है।
ऐसे में यहाँ पर शिरडी मतदान संघ में भाऊसाहेब वाकचौरे चुनाव जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। नंबर छः मावळ। दोस्तों, मावळ में शिंदे गट के श्रीरंग बारणे जबकि ठाकरे गट के संजोग वाघेरे मैदान में हैं, लेकिन इस क्षेत्र में श्रीरंग बारणे का पलड़ा काफ़ी भारी साबित होते हुए दिखाई दिया है। ऐसे में यह सीट शिंदे गट की शिवसेना को जाती हुई दिखाई दे रही है। नंबर सात पुणे। दोस्तों, पुणे में बीजेपी ने मुरलीधर मोहोळ को मैदान पर उतारा है, जबकि कांग्रेस पार्टी ने रविंद्र धंगेकर को मैदान पर उतारा है, जबकि वंचित बहुजन आघाड़ी की ओर से वसंत मोरे भी मैदान पर हैं। ऐसे में यहाँ पर रविंद्र धंगेकर और वसंत मोरे के बीच मतदारों का काफ़ी विभाजन हुआ है। ऐसे में यह सीट बीजेपी जीतते हुए दिखाई दे रही है। नंबर आठ जलगांव। दोस्तों, जलगांव में बीजेपी ने स्मिता वाघ को मैदान पर उतारा है, जबकि ठाकरे गट की शिवसेना ने करण पवार को मैदान पर उतारा है, लेकिन करण पवार बड़ी टक्कर देने में असफल रहे हैं। ऐसे में जलगांव की सीट एक बार फिर से बीजेपी की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है। नंबर नौ शिरूर। दोस्तों, शिरूर मतदान संघ महाराष्ट्र का सबसे बहुचर्चित मतदान संघ है। यहाँ पर अजित पवार के राष्ट्रवादी गट से शिवाजीराव आढळराव पाटिल मैदान पर हैं, जबकि शरद पवार गट से Amol Kolhe मैदान पर हैं, लेकिन इस बार भी Amol Kolhe यह सीट जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। नंबर दस बीड़। दोस्तों, महाराष्ट्र की एक और बहुचर्चित मतदान संघ बीड़ है, जिसमें बीजेपी ने pankaja Munde को मैदान पर उतारा है, जबकि शरद पवार गट के एनसीपी पार्टी ने बजरंग सोनवणे को मैदान पर उतारा है। यहाँ पर भी दोस्तों मराठा रिजर्वेशन को लेकर काफ़ी प्रभाव दिखाई दिया है। ऐसे में इस बार इसका सीधा झटका बीजेपी के कैंडिडेट pankaja Munde को होते हुए दिखाई दे रहा है और बीड़ की यह सीट शरद पवार गट के बजरंग सोनवणे जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। नंबर ग्यारह औरंगाबाद। दोस्तों, औरंगाबाद लोकसभा सीट से एमआईएम पार्टी के Imtiaz Jalil, ठाकरे गट के Chandrakant khaire और शिवसेना शिंदे गट के संदीपान भुमरे मैदान पर हैं, लेकिन इस चुनाव में सीधी टक्कर Chandrakant khaire और एमआईएम पार्टी के Imtiaz Jalil में दिखाई दे रही है। अब तक एक देखे गए चुनाव में Chandrakant khaire और Imtiaz Jalil के बीच पचास पचास फीसदी होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन सूत्रों का मानना है कि यह सीट एक बार फिर से Imtiaz Jalil ही जीतेंगे। ऐसे में औरंगाबाद की सीट एमआईएम पार्टी जीतते हुए दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर दोस्तों 2019 की तुलना में इस बार इंडिया गठबंधन की भारी जीत होती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर दोस्तों इन 11 लोकसभा सीटों में इंडिया गठबंधन को पाँच तो वहीं पर एनडीए को पाँच सीट मिलती हुई दिखाई दे रही है, जबकि एमआईएम पार्टी एक सीट जीतती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में दोस्तों आप सभी को क्या लगता है, इस महाराष्ट्र के 11 लोकसभा सीट से कौन सी पार्टी किस क्षेत्र में चुनाव जीत सकती है? नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दें। और राजनीति से जुड़ी ऐसी खबर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बाजू वाले बेल आइकन के घंटी को भी जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले एक और नई वीडियो में।